इस बार का जो चुनाव होगा भैया वो होगा महंगाई पर, बेरोजगारी पर। और ऐसा नहीं है कि पहली बार है, जय दीक्षित साहब या फिर पोदार साहब, ये पहली बार नहीं है। हर आज दस साल बाद भी मैं कह रहा हूं यही बात होगी। सरसों का तेल नहीं महंगा होगा तो रिफाइंड का तेल महंगा होगा, पेट्रोल नहीं महंगा होगा तो डीजल महंगा होगा, कुछ ना कुछ होता है, ये हमेशा चलती रहेगी। इसका आप कुछ नहीं कर रहे। बेरोजगारी आंकड़े आज आप इतने उठा लीजिए, कल को इतने उठा लेंगे, कभी बेरोजगारी नहीं खत्म हो सकती। बेरोजगार हैं भाई, तो इसको ये हमेशा रहेंगे। लेकिन लोग बड़ा सेंट्रिक रहते हैं कि भाई इस बार तो बेरोजगारी पर ही हम देंगे वोट। लोग बड़ा सेंट्रिक रहते हैं कि इस बार भैया सरसों का तेल महंगा हो गया, वोट जरूर देंगे इस पार्टी को, उस पार्टी को। कुछ लोग होते हैं कि नहीं भैया हम इस बार इस चीज को लेकर वोट देंगे। लेकिन जैसे ही चुनाव आता है पोदार साहब, जैसे ही चुनाव आता है, तो आज अगर मैं निकल जाऊं मुजफ्फरनगर में तो कुछ लोग कह रहे हैं कि इनकी तो गर्मी उतार देंगे और इसको शिमला बना देंगे। अगर मैं आज मुजफ्फरनगर चला जाऊं और किसी प्रवीण त्यागी के सामने खड़ा हो जाऊं तो प्रवीण त्यागी मुझसे कहेगा कि उन फलानों की तो गर्मी उतार देंगे और उनको यहां शिमला बना के दिखाएंगे। और वहीं अगर मैं किसी मुश्ताक भाई के यहां चला जाऊं या किसी के यहां भी चला जाऊं जो विपक्षी पार्टियों से संबंध रखता हो, कोई भी हो सकता है, वो प्रवीण यादव साहब भी हो सकते हैं, ठाकुर साहब भी हो सकते हैं, तो वो कहते हैं कि इनकी सारी चर्बी उतार देंगे अभी चुनाव के बाद। तो जो कल तक महंगाई मुद्दा था, बेरोजगारी मुद्दा था, वो गर्मी मुद्दा है, चर्बी मुद्दा है। तो ये जो मुद्दे जब खुद ही नेता ही डिसाइड करते हैं तो जनता है फिर किस जगह पर, किस पोजीशन पर है? क्योंकि नेता आते हैं, लास्ट में रैली करते हैं, खुद ही मुद्दे पकड़ा के चले जाते हैं कि ननकू तुम ये वाला मुद्दा रखो, रज्जाक ये वाला रखो, शिवम त्यागी तुम ये वाला रखो, और इसी मुद्दे पर जाकर वोट डाल के आना।
जी काविंद्र जी देखिए, ऐसा है, मेरा ये मानना है कि हम इस दुनिया के अंदर कोई भी व्यक्ति वो चीज बेचना चाहता है जो चीज आसानी से बिक जाए।
हम्म, बिल्कुल।